आपने देखा होगा बहुत सारे बंदे को keyboard और mouse लेके अपने फ़ोन में gaming करते हुए। आपके मन में भी ज़रूर आया होगा कि हम भी keyboard और mouse को लेके फ़ोन में gaming करें। दोस्तों, बजट के हिसाब से ही मैंने ये पूरा अरेंजमेंट किया है और बताया है इस वीडियो में कि keyboard और mouse से हम फ़ोन में gaming कैसे कर सकते हैं। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है एंड बहुत ही ज़्यादा खास होने वाली। वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिएगा। चलिए शुरू करते हैं अब बिना किसी देरी के। मैंने लेके आ चुका है ये एक keyboard और mouse जो कि पूरा का पूरा नया है एंड ब्रांड न्यू है। देख सकते हो भाई साहब, बहुत ही प्यारा दिख रहा है। अब इसका मॉडल नंबर देख सकते हो, नेम देख सकते हो, मेड इन इंडिया है। इस mouse का जो डिज़ाइन है काफ़ी ज़्यादा इनहेंस है एंड क्लिक साउंड भी अच्छा खासा है। डीपीआई वाला बटन है एंड अंडू रीडू वाला बटन भी है। देख सकते हो दोस्तों, ये रहा keyboard जो कि एक मैकेनिकल keyboard है, पूरा का पूरा आरजीबी लाइट के साथ, और पूरा का पूरा आप इसको कस्टमाइज कर सकते हो, पूरा आरजीबी लाइट को कस्टमाइज कर सकते हो। इस keyboard का क्लिक की साउंड आप सुन सकते हो, काफ़ी ज़्यादा खास है। एंड यहाँ पर देख सकते हो काफ़ी सारा आपको नेविगेशन मिल जाता है। बटन की क्वालिटी देख सकते हो, बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। और बैक साइड में कुछ इस प्रकार से है ग्रिप बनाने के लिए एंड छोटा सा स्टैंड है जो कि इस keyboard को थोड़ा सा टिल्ट कर देता है। टिल्ट मतलब थोड़ा सा तिरछा कर देता है हमारी भाषा में। और ये इसका केबल है, यूएसबी केबल, जो कि keyboard और mouse का है। पूरा का पूरा सेटअप करने के लिए एक keyboard चाहिए, mouse चाहिए, एक चाहिए फ़ोन, एक चाहिए स्टैंड फ़ोन को रखने के लिए। ये रहा हब जिससे पूरा का पूरा ये डिवाइस कंट्रोल होगा और हमारे की मैपिंग होगी और इसमें हम gaming कर सकते हैं। छः से सात चीज़ आपको चाहिए रही होगी और लगाने के लिए कुछ इस प्रकार से करना पड़ेगा। जैसे कि देख सकते हो ये मिक्स प्रो का है जो कि बहुत ही अच्छा हब है। मैंने इसको पहले ही परचेस करके लेके आया था। ये हब keyboard और mouse के साथ भी आता है और सिंगल भी इसको आप परचेस कर सकते हो किसी भी ऐप से, ठीक है। फ्लिपकार्ट हो गया, अमेज़न हो गया। ये रहा mouse का जो कि यूएसबी केबल है, इसको हम लगाएंगे इसके हब में। एक लगा दिए, ठीक है, दूसरा लगा दिए, तीसरा USB A to type C जो हमने केबल ली थी एक्स्ट्रा उसको हम लगा देंगे। यूएसबी केबल लगाएंगे इस हब में सिंगल में, ओके लग जा रे भाई, ओके। और इसका जो केबल है मतलब type C cable, type C cable का ये जो पिन है उसको हम लगाएंगे फ़ोन में। तो जैसे हम लगाएंगे तो आधा सेटअप हमारा कंप्लीट हो चुका है और एक जो अब पोर्ट बचा है, ठीक है, तो एक चार्जर की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है, एक चार्जर लगा लेना आप, जिससे फ़ोन चार्ज करते हैं ना, ये समझ लो कि ये हम कर रहे हैं फ़ोन को चार्ज और इस डिवाइस को ऑन। ओके, यहाँ पर पूरा का पूरा जो सेटअप है वो ऑन हो चुका है। देख सकते हो दोस्तों हमारा फ़ोन ऑन हो चुका है। keyboard देख सकते हो पूरा आरजीबी के साथ है और इससे आप लाइट को अप डाउन कर सकते हो, कम ज़्यादा कर सकते हो, मोड से यहाँ पर लाइट को चेंज कर सकते हो, बहुत ही अच्छा है। एंड mouse भी बहुत ही प्यारा लग रहा है। एंड अब क्या करना है, gaming करने के लिए हमको की मैपिंग करना पड़ेगा। की मैपिंग करने के लिए आपको चाहिए एक ऐप की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पर प्ले स्टोर में आएंगे, सिंपल सा सर्च करेंगे गीक गेमर और इसको कर लेंगे इंस्टॉल। इंस्टॉल करने के बाद इसको हम कर लेंगे सिंपल सा ओपन। ओपन करने के बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आता है, इसको अलाउ कर लेंगे। अलाउ करने के बाद यहाँ पर बहुत ही ध्यान से देखो, हाँ सबसे पहले इस डिवाइस को करना है कनेक्ट, वो भी ब्लूटूथ से। तो यहाँ पर जाएंगे, ब्लूटूथ ऑन करेंगे, मिक्स प्रो का आएगा ब्लूटूथ कनेक्ट करने के लिए, तो यहाँ से आप ब्लूटूथ उसको कनेक्ट कर लेना। सिंपल सा freefire वाले में क्लिक करेंगे, कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। गीक गेमर वाले को यहाँ से कर लेना है अलाउ, ओके कर देना है, जैसे कि यहाँ पर मैं कर रहा हूँ। वन टू थ्री ओके हो चुका है। एक बार फिर से यहाँ से बैक जाना है और जो डिस्प्ले वाला ऑप्शन है उसको भी यहाँ से ऑन कर लेना है। यहाँ पर देख सकते हो डिस्प्ले our device app, इसको भी ऑन कर लेंगे। एंड सबसे ऊपर वाला ऑप्शन में क्लिक करके इसको कर लेंगे फिनिश। एक बार फिर से हम क्लिक करेंगे freefire में, तो ये पूरा का पूरा ऑन हो जाएगा। हमने जितना भी स्टेप को फॉलो किए बहुत ही ज़्यादा मस्त है और बारी बारी से स्टेप को फॉलो करना। अब बारी आती है की मैपिंग की, तो आप की मैपिंग कैसे कर सकते हो। तो सिंपल से यहाँ पर हम जाएंगे कस्टम एचडी में। कस्टम एचडी में जाने के बाद गीक गेमर का जो लोगो है लेफ्ट साइड में देख सकते हो कॉर्नर में, यहाँ पर क्लिक करना है। आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, जैसे चेंज हो गया, सिलेक्ट हो गया एंड अदर्स ऑप्शन। चेंज वाले ऑप्शन में हम क्लिक करेंगे। की मैपिंग करने के लिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, मैं जो जो बता रहा हूँ आपको वो वो फॉलो करना है। यहाँ पर प्रेस करो अपने स्क्रीन में और keyboard या mouse की कोई भी बटन को क्लिक कर दो, वो बटन वहाँ सेट हो जाएगी। और ये जो mouse का जो बटन है उसको सबसे पहले यहाँ पर करना है राइट स्क्रीन में, ठीक है, क्योंकि फ़ोन की दो स्क्रीन रहती है, एक राइट की एंड लेफ्ट की। राइट की स्क्रीन कैमरा एंगल चेंज करने के लिए एंड लेफ्ट की स्क्रीन मूवमेंट करने के लिए जॉयस्टिक के लिए। तो यहाँ पर जॉयस्टिक के लिए भी कर रहा हूँ मैं, डब्ल्यू ए एस डी की कोई भी बटन यहाँ पर सेलेक्ट करना है एंड यहाँ पर नीचे वाला ऑप्शन करके कंफर्म कर देना है, तो डब्ल्यू ए एस डी वाली बटन सेलेक्ट हो जाएगी। फायर में करना है, देखो मैं फायर में अभी कर रहा हूँ, अंडू एंड रेडियो बटन में क्लिक कर दिया मैंने फायर में। लेफ्ट फायर बटन में आपको यहाँ पर रखना है, लेफ्ट फायर बटन में mouse की लेफ्ट वाली बटन को रखना है एंड स्कोप में mouse की राइट बटन को रखना है। उसके बाद आप जितना भी सेट करना चाहो, कोई भी की सेट करना चाहो, कहीं भी सेट करना चाहो, आप अपनी मर्जी से कर सकते हो, जैसे कि मैं यहाँ पे कर रहा हूँ। लेकिन शुरुआत की मैंने जो स्कोप तक बताया ना, स्कोप बटन तक की बताया ना, वहाँ तक आपको करना है। सिंपल सा यहाँ से सेव कर लेना है। ट्रेनिंग ग्राउंड में जाता हूँ, आपको यहाँ से बताता हूँ कि करना कैसे है। देखो हमने बटन सेट कर लिए हैं, सेव कर लिए हैं। उसके बाद आता हूँ आपको खेल के, देख सकते हो आप खेल रहा हूँ मैं।
दिखा।
जो बटन्स है वो वर्क तो कर रही है, मैंने जहाँ पर सेट किया है वहाँ से वर्क कर रही है भाई। ट्रेनिंग ग्राउंड में जाके देखते हैं दोस्तों। मैंने इसमें उतना अच्छा सा की मैपिंग नहीं किया है, मैंने दूसरे फ़ोन में पहले से जो की मैपिंग किया है ना उसमें मैं gaming करके दिखा रहा हूँ। लेकिन मैंने जो स्टेप आपको बताया है ना शुरू से लेके लास्ट तक, उसको अच्छे से फॉलो करोगे ना, पहले आपको ब्लूटूथ से connect करना है, उसके बाद ही पूरा का पूरा सेटअप होगा। की मैपिंग करोगे अच्छे से तो ही आपका सेट होगा। और देख सकते हो ये जो हब में रेड लाइट जल रही है, यदि आपके हब में ब्लू लाइट भी जल रही है, ग्रीन लाइट भी जल रही है तो नो प्रॉब्लम, ठीक है। अलग-अलग, अ, हब में अलग-अलग लाइट जलती है, मैंने और भी हब ट्राई किया हुआ है। और देख सकते हो यहाँ पर बार-बार मैं मर रहा हूँ, वो मत देखो यार, ठीक है, क्योंकि मुझे अभी खेलते नहीं आता है। पहली ही बार में 10 मिनट के अंदर में, आधा घंटे में खेलते नहीं आएगा, ठीक है। बार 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 खेलेंगे तो आएगा ना, लेकिन तब भी अच्छे खासा यहाँ पर कंट्रोल हो रहा है। यहाँ पर देख सकते हो mouse में जो डीपीआई का बटन है उसको दबा के डीपीआई को इंक्रीज भी कर सकते हैं एंड डिक्रीज भी कर सकते हैं, ठीक है। बट अभी यहाँ पर मेरी नॉर्मल डीपीआई है, नॉर्मल सेंसिटिविटी है, जिसको समझ में नहीं आता डीपीआई उसके लिए सेंसिटिविटी बोल सकते हैं, ठीक है। एंड mouse थोड़ा स्क्रीन से बाहर चल के भाई देख भी नहीं पा रहा था भाई, ऊपर है ना फ़ोन काफ़ी तो दिख नहीं रहा है, बट स्क्रीन में है ज़्यादा देख सकते हो आप, पूरा का पूरा सेटअप देख सकते हो। मैंने आपको शुरू से लेके लास्ट तक बताया, फ़ोन चाहिए, हब चाहिए, केबल चाहिए, चार्जर चाहिए, keyboard चाहिए, mouse चाहिए, एंड यहाँ पर आप mouse पैड भी रख सकते हो। I hope कि ये जो gaming tutorial है फ़ोन का, मतलब keyboard और mouse को connect करके फ़ोन में हम gaming कैसे कर सकते हैं, ठीक है, लाइक अ PC, पूरा का पूरा सेटअप आपको समझ में आ गया होगा। I hope कि आ ही गया होगा। तो लाइक ज़रूर करना दोस्तों, बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में। और जो जो keyboard mouse है जितने भी एसेसरीज में लेके आते रहता हूँ, सब अपने पैसे से लेके आते रहता हूँ भाई, कोई मुझे स्पॉन्सर नहीं देता, ठीक है, खुद के पैसे से लेके आता हूँ आपके लिए वीडियो बनाने के लिए। इसमें आपका भी फायदा है, मेरा भी फायदा है। तो दोस्तों लाइक ज़रूर करना वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करके बजे बेल पर सेट कर डालना। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही, बाय बाय।